अब तक जितने वाकियात हुए उनकी रिपोर्ट में किसको जिम्मेदार ठहराया गया ये वीडियो जितने लोग देख रहे हैं उनमें से कोई भी जानता है कि एर ब्लू के बाद भोजा एरलाइन के क्रैश के बाद वो वाकिया जिसमे जुने जमशेद भाई शहीद हुए उ इसमें से किसी एक वाकिया के बाद भी किसी एक एर राइन के सरवरा को भी अगर आज तक सड़ने के लिए जेल में डाला होता किसी एक डिपार्टमेंट के हेड को लटकाया होता पुरी कौम के सामने निशान अब्रत बनाने के लिए आज का ये वाकिया ना होता हम ये कहते बड़ी आसानी से कि जी मशीन है खराब हो सकती थी इन लोगों की आई ही इसी तरह से थी अल्ला ताला की नजा के सामने हम सब का सरे तस्लीम खाम लेकिन कुछ काम इंसानों और हुकुमतों और विदारों के करने के भी है कतर एरवेज, Emirates Airlines, इतिहाद एरवेज, ये इसी रीजिन की एरलाइन्स है धाई धाई सौ एरट्स के साथ उपरेट कर रही है सिर्फ खाणी Emirates Airlines चट्ती सौ परवाजे एक हफ़ते में उपरेट करती है कोई एक वाकिया या हादसा ऐसा नहीं है जिसमें किसी एक शखस की जान गई हो और ये बड़ी एरलाइंज है बजट एरलाइंज इज़ालीजे इजी जेट रियान एर 458 जहादों के साथ रियान एर आपरेट कर रही है आज तक कोई एक हादसा नहीं जिसमें किसी एक शखस की जान गई हो इस बार बनाएए कोई खास केमिशन बनाएए को चिब्यूनल कीजे मुल्की तारीख की तेज तरीन तहकिकात चाहे वो प्याईए का सरवरा है चाहे किसी डेपार्टमेंट का हेड है कोई भी शखस है ताकित वर तरीन एक मरतबा निशान अबरत बनाएं आज के बाद कभी इस तरह का कोई बाकिया पाकिस्तान के अंदर नहीं होगा अब तो ये इतिलात भी आ रही है कि फनी खराबी पहले से मौजूद थी तैयारे के अंदर कई खतूद लिखे गए इंजिनिरिंग डिपार्टमेंट की जाने से अब तो जिम्मेदारी का तायून बड़ी आसानी से किया जा सकता है खुदा के वास्ते पाकिस्तान के लोगों को भेड बकरिया समझना बंद कर दें इनसान समझें ये वो तमाम लोग जिन्हें एज़े अपने घरवालों के साथ गुजारनी थी ये वो तमाम लोग जो आज अपने प्यारों के साथ मौझूद होते थे किसी हो सकते थे किसी एक की नाइहली और नालाईकी की भेंट kita ले जुने जम्शेद भाई थे आने वाले कल में शाहिद इक्रारों लेसन होगा इसी तरह से इस सिल्सला चलता रहेगा अगर इसे रोका ना गया